राम मंदिर की प्राण प्रतिस्था का कार्करम 22 जन्वरी को होना है, हर किसी को इस दिन का बेसबरी से इनतिजार है। वह इसके साथ ही इन दिनों संक्राचार का नाम भी खूब गुज़ रहा है। दरसल चारो संक्राचार ने प्राण प्रतिष्ठा कारिक्रम में सामिल होने से इंकार कर दिया है वो इस कारिक्रम का हिस्सा नहीं होंगे कहा जा रहा है कि वो अधूरे राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा से नाराज है पुरे मामले को जानने से पहले हम जान लेते हैं कि संक्राचारे कौन होते हैं, सनातन धर्म में उनका क्या महत्व होता है और कैसे उन्हें यह उपाधी मिलती है बता दें देश की चार पीठों में चार संक्राचारी होते हैं हिंदु धर्म के प्रचार प्रसार और रक्षा के लिए संक्राचार सर्वोच गुरू माने जाते हैं सनातन धर्म में संक्राचारी का बड़ा महत्व होता है संक्राचार पदी की सुरुवात आधि संक्राचार से हुई, आधि संक्राचार एक हिंदू दार्शनिक और धर्म गुरू थे, आधि संक्राचार केरल के एक गाउ में पैदा हुए थे, उन्हें जगत गुरू के नाम से भी जाना जाता है हिंदू धर्म में और हिंदू धर्म ग्रंथों की व्याख्या करने के लिए संक्राचार सर्वोच गुरू होते हैं आदि संक्राचार को भगवान संकर का अतार माना जाता है आदि संक्राचार ने सनातन धर्म की प्रतिष्ठा के लिए भारत के चार छेत्रों में चार मठ स्थापिद किये चारों मठों में प्रमुख को संक्राचार कहा गया इस पद की सुरवात आदि संक्राचार से मानी जाती है इन मठों की स्थापना करके आदि संक्राचार ने उन पर अपने चार प्रमुक सिस्चों को आसीन किया तब से इन चार मठों में संक्राचार पद की परंपरा चली आ रही है हर मठ का अपना एक विशेश महाकाव्य भी होता है भारत में चार पीठों में चार संक्राचारे होते हैं इन पीठों को मठ भी कहा जाता है सरातन धर में मठ पीठ का अर्थ है ऐसे संस्थानों से जहां गुरू अपने सिस्चों को सिक्षा उपदेश आधि देने का काम करते हैं यहां मुख्यता आध्यात्मिक सिक्षा दी जात हमारे देश में चार प्रमुक मठ द्वारका, जोतिस, गोवर्धन और स्रिंगेरी पीठ है आदि संक्राचारे ने भारत में चार मठों के स्थापना की थी इन चारो मठों में उत्तर के बद्रिका अश्रम का जोतिर मठ, दच्छिड का स्रिंगेरी मठ, पूर में जगनात पूरी का गोवर्धन मठ और पस्षी में द्वारका का सार्दा मठ शामिल है आदि संक्राचार ने अपने बाद अपने चार प्रमुक्सिस्यों को ये जिमेदारी सोपी तभी से भारत में संक्राचार परंपरा की स्थापना हुई संक्राचार के पद पर बैठने वाली व्यक्ति को त्यागी, डंडी, सन्यासी, संस्कृत, चतुरवेद, वेदांत, ब्रांभण, ब्रह्मचारी और पुरानों का ज्यान होना अनिवारे है संक्राचार बनने के लिए ब्रांभण होना अनिवारे सर्थ है इसके अलामा तनमंद से पवित्र जिसने अपनी इंद्रियों को जीत लिया हो चारो वेद और छे वेदांगों का ग्याता हो भारत के चारो मठो के चार संक्राचारियों का विशेश महत्व है भारत के संध समाजों में सबसे उपर ये संक्राचार आते हैं रामस्वरम में सिंगेरी मठ जिसके संक्राचार जगत गुरु भारती तीर्थ है 22 जन्वरी को रामलला के प्राण प्रतिस्था को लेकर कहा जा रहा है कि संक्राचार कह रहे हैं अयोध्या में बना राम मंदिर अभी पूर रूप से बन कर तयार नहीं हुआ है इसलिए अपूर मंदिर में प्राण प्रतिस्था उचित नहीं है हलाकि वैशनव संत महंतों ने राम मंदिर प्राण पतिष्ठा को लेकर कोई खामी नहीं निकाली और कहा कि देश दुनिया में वर्तमान में ऐसे कई मंदिर हैं जहां निर्माण कार्य पूरा नहीं हुआ है और दस को पहले प्राण पतिष्ठा पूरी हो चुकी है वहीं इस बीच विश्व हिंदू परिसत के कारिकारी अध्यक्ष आलोक कुमार ने कहा चार में से दो संक्राचारियों ने राम मंदिर में होने वाले प्राण पतिष्ठा समारों का खुले तोर पर स्वागत किया है लेकिन वो किसी कारण से प्राण पतिष्ठा कारिक्रम में स आपो जाएगाद